नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको अपना चैनल raj_teach में। दोस्तों आज बात करने वाले हैं बिहार परिचारी सहायक के बारे में, जिसमें आप लोग को तेईस सौ तेईस सौ एक पोस्ट, तेईस सौ एक पोस्ट जो था, तो इसमें जो है आप लोग को ग्यारह सौ बहत्तर पोस्ट क्लर्क का था और चतुर्थ वर्गीय कर्मचारी के ग्यारह सौ उनतीस पोस्ट था। तो इसके बारे में जो है बहुत सारे बच्चों का कमेंट आ रहा है कि अब ये बहाली है जो नहीं होगी, रद्द हो चुकी है, इसके रिगार्डिंग कोई भी नोटिफिकेशन नहीं है। तो हम आपको बता दे रहे हैं, इसके बारे में सारी जानकारी देंगे और ये भी बताएंगे कि ये अफवाह है कि क्या है। तो आप लोग video में लास्ट तक बने रहिएगा और हर सर्व हर एक बात को आप लोग ध्यान से सुनिएगा। एक बात और कहना चाहूँगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि बिहार में किसी प्रकार का भी वैकेंसी आता है, ऑफलाइन हो या ऑनलाइन, सबकी जानकारी इस चैनल के माध्यम से आपको सबसे पहले मिलेगी। तो बात करेंगे कि जो परिचारी सहायक की बहाली होने वाली थी तो उसके बारे में अभी कोई सूचना नहीं है। तो बच्चों का कहना है कि ये जो है बहाली आप लोग को रद्द हो चुकी है या बहाली ये सारे अफवाह हैं, ऐसा कुछ भी बात नहीं है। तो देखिए इसमें जो है जब नोटिफिकेशन इसका निकला हुआ था तो उसमें सारा चीज़ क्लियर किया गया था। <clears throat> तो ये है जो नोटिफिकेशन जो है आप लोग को 2020 के लगभग में निकला हुआ था, लेकिन आज 21-22 हो गया, इसके बारे में कोई भी सूचना नहीं है। तो हम बात करने वाले हैं कि क्या सच में ये बहाली जो है अब नहीं होगी, तो सारी जानकारी हम लेंगे। तो देखिए इसके बारे में जो है इस बहाली के रिगार्डिंग आप लोग का पूरा सीट भी क्लियर हो गया था और कहाँ कहाँ कौन से स्कूल में या डिस्ट्रिक्ट में कितना सीट है वो सारा चीज़ क्लियर हो गया था, लेकिन जो है इसका बहाली। और देखिए सबसे बड़ी बात कि आप लोग को पेपर में भी एक दो बार देखने को मिला होगा कि जो है इसके ये परिचारी सहायक का कि जो है आप लोग का बहाली आने वाली है। तो न्यूज़पेपर में भी कई कितने बार निकला, लेकिन अभी तक बहाली का कोई भी पता नहीं चला है। तो अब हम बात करने वाले हैं, देखिए यहाँ पर ये भी निकला हुआ था कि किस ज़िले में है आप लोग का कितना पोस्ट है। यहाँ पर परिचारी सॉरी क्लर्क और चपरासी का, तो यहाँ पर जो है यहाँ पर जैसे कि दिखा दे रहे हैं आपको, देखिए यहाँ पर वैशाली जैसे बेगूसराय सारा डिस्ट्रिक्ट वाइज नवादा पटना सारा जो दिया है। तो यहाँ पर लिस्ट भी दिया था कि किस ज़िले में कितना जो है क्लर्क का सीट खाली है और चतुर्थ वर्गीय कर्मचारी की खाली है, यानी कि चपरासी की खाली है। तो इसमें जो है हम लोगों ने हमने इससे पहले भी video जो बनाया था तो उसमें बताया था कि जो है बहाली है तो बहाली कब से जो है आप लोग को होने वाली है। तो ऐसा कहना बिल्कुल सही नहीं होगा कि ये जो है बहाली झूठी है या नहीं होगी। देखिए हम तो पहला नंबर बात कर रहे हैं कि अभी तो ये बहाली पूरी तरह से आई नहीं हुई, सिर्फ इसका नोटिफिकेशन आया हुआ है। लेकिन जो बहाली पहले से आ चुका है और सारा चीज़ इसका क्लियर हो चुका है, वो तो बहाली जल्दी क्लियर नहीं हुआ है और नहीं हो रहा है। तो जो बहाली अभी नहीं आया है उसके बारे में हम लोग को तो जो बात करना है वो सही नहीं होगा। तो अब हम इसमें बात करने वाले हैं कि जो ये बहाली है आप लोग का, तो देखिए बहुत सारे जो है स्कूल में, सारे स्कूल में जो है परिचारी और सहायक का सीट खाली है, तो ये लोग का जो है बहाली तो लेना ही पड़ेगा। और इसके पीछे हो सकता है रीज़न भी कुछ है, जैसे कि इससे पहले तो चुनावी प्रक्रिया चल रहा था, तो उस समय बोल दिया कि चुनावी प्रक्रिया के बाद जो है आप लोग का बहाली लिया जाएगा। लेकिन जैसे ही चुनावी प्रक्रिया समाप्त हुआ उसके बाद आपको कोई भी जानकारी बिहार सरकार के द्वारा या शिक्षा विभाग के द्वारा नहीं मिली। और उसके बाद फिर पता चला कि जो है बिहार में लॉकडाउन लगा हुआ है कोरोना के वजह से, तो इसके वजह से भी हो सकता है कि जो है आपकी बहाली के बारे में कोई भी सूचना न मिल रही हो। लेकिन अभी इसके बारे में कोई भी सूचना नहीं है। जैसे ही आप लोग का हमको कोई भी सूचना मिलता है इसके परिचारी सहायक से रिगार्डिंग, तो तुरंत हम आपको video बनाकर इन्फॉर्म कर देंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट video में। अगर आपको और किसी प्रकार का सहायता या क्वेश्चन पूछना होगा तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, हम कोशिश करेंगे कि उसका फुल रिप्लाई दिया जाए। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट video में।